Hey guys, great Pat here और कैसे हो आप सभी लोग। एंड आज हम लोग खेलने जा रहे हैं Granny दोबारा से। मतलब काफ़ी टाइम हो गया हम लोग को दादी जी से नहीं मिलने गए, तो आज फिर से हम लोग जा रहे हैं खेलने Granny. तो आओ स्टार्ट करते हैं फटाफट। तो यहाँ पे मैं प्रैक्टिस से हटा देता हूँ। हाँ ठीक है, मैं प्रैक्टिस खेल रहा था क्योंकि मुझे कुछ पता नहीं था, बहुत टाइम हो गया, मैं बहुत कुछ भूल चुका हूँ। अभी मैंने प्रैक्टिस में सिर्फ यही चेक किया था कि मैं तेज़ कैसे भाग सकता हूँ, क्योंकि पता नहीं इसमें क्या दिक्कत है। पूरा वो जिससे हम लोग भागते हैं ना, क्या कहते हैं कर्सर उसे, पता नहीं मैं भूल गया हूँ। तो उसको पूरा ऊपर तक खींचना पड़ता है तेज़ भागने के लिए। पता नहीं मेरे फ़ोन में, अगर आपके में हो तो कमेंट कर देना। मैं जानता हूँ इस टाइम कोई भी Granny नहीं खेलता। तो यहाँ पे हम लोग उठ चुके हैं फिर से उस गंदे संदे रूम में। बदबू अभी भी आ रही है उतनी पिछले साल जितनी। और जैसा कि मैंने पिछले साल कहा था, आज भी वही कहूँगा, Granny के जुलाबे हैं, ठीक है, दादी जी के जुलाबे हैं। ये देखो अब तो कतई काला, आए हाय कतई काला हगने लगी, इतनी सीवियर डायरिया शिट। तो मैं इसी के साथ फटाफट से साइड वाले रूम में भगता हूँ और बिना कुछ चेक किए, क्योंकि Granny आ रही थी, तो फटाफट से मैं इस वाले रूम में आके देखता हूँ कि मुझे वो मिल जाती है जिसका मुझे इंतज़ार था, वेपन की। तो मैं यहाँ पे थोड़ी देर इंतज़ार करने के बाद कि अब दादी जी आएंगी, और तुरंत ही दादी जी आ भी जाती हैं और फिर इंतज़ार करते रहते हैं कि कब वो जाएंगी और मैं वेपन की उठा के भग लूँगा तेज़ी नाल। तो मैं यहाँ पे वेट करता रहता हूँ कि अब वो जाएंगी और फिर मैं फटाफट से निकलता हूँ। जैसे मैं वेपन की उठाता हूँ और पीछे जाने का कोई प्लान ही नहीं होता, तो मैं इधर आ ही रहता हूँ कि इधर चेक करते टाइम गिर जाता है मुझसे ये घटिया सा हैंगर। हद है भाई साहब, इतनी देर रुकने के बाद भी अब हैंगर गिर गया, इसका क्या ही बोले, मूड ख़राब हो गया। और आज की वीडियो में ना, मैं तो अभी तो वॉइस ओवर कर रहा हूँ, जब मैंने वीडियो रिकॉर्ड करके देखी, जो ही मेरा मूड ख़राब हुआ ना, मैंने क्या ही हगा है। आप लोग देखते जाओ एंड में मुझे कटिंग प्लायर लिटरली गायब हो गया। आप देखते जाओ, गायब नहीं हुआ है, मैं बता रहा हूँ, मैंने हगा है। तो मैं फिर से यहाँ पे इंतज़ार कर रहा हूँ, नशे कर रहा हूँ कि अब वो जाएंगे, क्योंकि भाई बहुत डर लगता है मुझे। अभी मैं उतना बड़ा नहीं हुआ कि मैं इजी से ऊपर खेल पाऊँ, मैं इजी मोड खेल रहा हूँ। और ये पाँच दिन लिखे हैं इस पर न्यूमेरिकल रोमन नंबर में, न्यूमेरिकल बता रहा मैं, कितना गंवार हो गया भाई। तो यहाँ पे मैं फटाफट से गत्ते वत्ते हटाता हूँ और यहाँ अंदर घुस जाता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि वो डायरेक्ट मैं पीछे आ ही रही होगी। तो यहाँ बैठा रहता हूँ मैं, तब तक मैं पीछे घूम के ये बॉल को छू के उधर का गेट भी खोल देता हूँ। और गाइज़ ये मुझे बताना कि टेडी को वो जो भी होती ऊपर सेलेंड्रीना की पालकी उसे कहते हैं, जो भी कहते हैं, उसमें जब मैं टेडी डाल देते हैं हम लोग तो क्या उसके बाद होता क्या है? मतलब मैंने डाला है तो मेरी फट गई थी, तो मैंने तुरंत गेम क्विट कर दिया था। तो आप लोग बताना क्या होता है, ठीक है। तो अब ये दादी जी आ गई हैं। आज बता रहा हूँ उनको ऐसी भाई इतना मारा था मैंने, बट <clears throat> आखिरी में इन्हीं ने धर दिया मेरे। ओहो कति लहंगा वहंगा पहन लीजिए आप, जाइए जल्दी, टाइम नहीं है मेरे पास। अभी भी वहीं मुंह पे कोयला चिपका है, वापस से आ, आ ही जाती हैं। ओ बियर ट्रैप उल्टा डाल दिया। दादी जी इसे उठाइए। अच्छा आपका भी हाथ कट सकता है तो मैं इसे उठाता हूँ। ओह शिट, ये तो बंद हो गया अपने आप ही। वाह मैं लॉक ही नहीं हुआ, बट वो फिर से खड़ी रहेगी। थोड़ा जल्दी जाओ, टाइम नहीं है, समझती हो टाइम। फिर डाल दिया। और वैसे ये निकालती कहाँ से है, ये हगती है क्या बियर ट्रैप? अब अपने देखो, अब इसके पैर नहीं फंसेंगे, इसका ये पटोला नहीं फंसेगा, मेरे मेरे पैर फंस जाते हैं। तो बहुत ज़्यादा मुझे ध्यान से जाना पड़ेगा, इतना टाइम लग रहा है। वैसे मैं स्पीड रनर तो हूँ नहीं, अब फिर आ जाएगी। क्या ही करें। आपके बाल दादी जी कम हो गए हैं, अब आप निकलिए फटाफट। थोड़ा टीवी भी देखा करिए, आपके यहाँ नीचे टीवी है, बनवा लीजिए। अच्छा आपके पास काम धंधा भी तो नहीं है, घूमती रहती हूँ, बच्चे किडनैप करती हूँ मुझ जैसे छोटे छोटे। अब फिर मेरी फट रही है कि वो फिर से ना आ जाए।
Five minutes later.
तो मैं आज जैसे तैसे हिम्मत जुटा के बाहर निकल ही रहा हूँ और बहुत डर लग रहा है, निकल ही रहा हूँ भाई, ये क्या ही बोल रहा हूँ मैं। और फटाफट से अब मैं आगे को जा रहा हूँ बैठ बैठ के, क्योंकि भाई बहुत डर लग रहा है कि अगर वो बीच में ही आ गई तो मैं वो धर देगी और फिर मैं अपने बिस्तर ही के साइड में रहूँगा जाके। अब आने दो दादी जी, आ जा, झलक दिखला जा, आ जा आ जा, जल्दी आओ दादी जी। भाई हाँ, इन लोग का नीचे भी तो रूम है, पता नहीं। आगे आगे हेडशॉट, नाइस। मेरी जल्दी से डार्ट दीजिए प्लीज़। अब इनको कुचल लूँ पहले। आहा मज़ा आ रही, कुचल लो कुचल लो आराम से, इन्हीं के बेयर ट्रैप इन्हें फेंको, कुचल लो कती। अब मैं भाग के नीचे जाऊँगा, पहले यहाँ पे चेक कर लूँ, कुछ नहीं, हमेशा की तरह हो ही कुछ नहीं सकता है। यहाँ पे भाग के जाते हैं, यहाँ Granny जी का स्पेशल फूड टंगा है, उसको साइड में करते हुए गेट अंदर खोलते हुए। और इसके बाद मैं फटाफट से यहाँ पे चेक कर लेता हूँ पूरा रूम, और मैं जानता हूँ मुझे कुछ नहीं मिलने वाला है, बट we have crossbow और हम लोग वहाँ पे वो खोल सकते हैं नीचे वाला गेट। तो मैं भाग के नीचे जाता हूँ और गेट वन शॉट खोल लेता हूँ क्योंकि इजी होता है। <laughs> तो ये खोल दिया मैंने और फटाफट से मैं इधर उधर नशे करते पाया जाता हूँ। फिर से मैं अंदर घुसने की कोशिश करता हूँ, घुस जाता हूँ, अपनी डार्ट उठाता हूँ। यहाँ पे मुझे मिल जाता है वाटरमेलन, तो मैं फटाफट से वाटरमेलन उठा लेता हूँ और भागता हूँ वाटरमेलन काटने।
A few moments later.
तो मैं फटाफट से ये वाटरमेलन लेके इतने टाइम बाद यहाँ पहुँच पाता हूँ और फटाफट से इसे काटता हूँ और पैडलॉक इसमें से मिल जाती है। तो मैं भागता हूँ नीचे, बट मेरे दिमाग में आता है कि अब तक Granny उड़ चुकी होगी, तो मैं थोड़ा सा वेट करता हूँ कि अब वो आ जाएगी। तो वेटिंग वेटिंग, अब आएगी अब आएगी, यही सोच रहा हूँ मैं इस टाइम। और फिर मैं सोचता हूँ कि कुछ गिरा देते हैं, बट फिर सोचता हूँ अगर बाई चांस मैंने आ गई आ गई आ गई, देखा बोल रहा था, तब तक मैं इतना पैनिक करने लगता हूँ कि मैं उस पर बैठ जाता हूँ ऊपर ही ज़मीन पे ही। तो मैं फटाफट से हम नीचे घिसते हुए अपने आप को निकलता हूँ। तब बहुत टाइम लगने वाला है पहुँचने में जहाँ पे मैं जाना चाहता हूँ। भागो भागो भागो। तो मैं यहाँ पे सोच रहा हूँ कि मैं यहाँ सामने ही गेट के पास पैडलॉक की ड्रॉप करके उधर से अपनी क्रॉस बो उठा लूँ जाके, जिससे मैं फिर से Granny जी को टपका पाऊँ। तो मैं यहाँ पे इसे पैडलॉक ही ड्रॉप कर देता हूँ। ये मैंने पैडलॉक ही ड्रॉप कर दिया। मैं भाग के जाने की कोशिश करूँगा एक्सबो उठाने। अरे लो, क्लैश ऑफ क्लैन का कीड़ा काट लिया फिर से, क्रॉस बो उठाने। अब मैं भागता हूँ फटाफट से क्योंकि कभी भी वो आ सकती है। अरे नशे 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 ओपी। तो फिर से मैं नीचे को जाऊँगा, अपनी क्रॉस बो उठाऊँगा, गैसोलीन can फेंकूँगा, हाँ प्लान गैस can यहाँ पे फेंक दूँगा और ये गेट बंद करके अपनी टर्नलाइजिंग डार्ट उठानी है और क्रॉस बो उठानी है। तो ये मैंने डार्ट ट्रैंक्यूलर पता नहीं क्या नाम है, मैं टर्नलाइजिंग छोटे पर से बोल रहा हूँ, मतलब दो हज़ार सत्रह से बोल रहा हूँ जब से गेम आया है। तो आदत सुधारनी पड़ेगी जल्दी, अब सुधार लेते हैं चलो आज से ही।
A few moments later.
तो यहाँ पे फाइनली Granny आ ही जाती है और मैं इनको फटाक से डार्ट मार देता हूँ। और इसके बाद मैं फटाक से अपनी डार्ट उठाने की कोशिश कर रहा हूँ, बट ये रोल हो रही है लिटरली, आह उठ जाती है। मैं भागता हूँ ऊपर की ओर खींच के और ये Granny को भी लसेड़ देता हूँ पूरी ज़मीन भर में, भागता जाता हूँ मैं। तो अब मेरा क्या प्लान है कि मैं फटाफट से ऊपर जाऊँगा और यहाँ पे थोड़ा सा चेक वेक करूँगा कि कुछ नया मिलता है कि नहीं, क्योंकि नई चीज़ें चाहिए अब हम लोग को, हैमर जैसे चाहिए, बहुत चीज़ें बची हैं। तो मैं यहाँ पे ये बोर्ड भी गिरा देता हूँ इसी के साथ, क्योंकि वैसे तो Granny आ जाएगी। तो मैं ये खोल देता हूँ और अंदर वही नॉर्मल चीज़ें हैं, और वहाँ पे मैं देखता हूँ कि रिमोट कंट्रोल भी पड़ा है।
Five minutes later.
तो मैं यहाँ पे किचन में आ जाता हूँ Granny के और छानबीन करता हूँ, तो इसमें मुझे मीट मिल जाता है और लकीली मुझे माइक्रोवेव में मास्टर की भी मिल जाती है, बट उसका मैं यूज़ ही नहीं कर पाता हूँ क्योंकि मैं हार जाता हूँ आखिरी में। तो ये मैं सारे ड्रॉर्स खोल खोल के चेक कर रहा हूँ कि कुछ मिल जाए, और आखिरी में वो पेंटिंग पीस होता है। वैसे पेंटिंग पीस को बनाने से क्या होता है मुझे आज तक मैंने ट्राई नहीं किया, अगर आप लोग को पता हो तो गाइस बताना कमेंट सेक्शन में कि क्या होता है पेंटिंग पूरी करने से। तो मैं यहाँ पे छानबीन कर ही रहा होता हूँ कि यहाँ पे रेंच मिल जाता है, और रेंच की हम लोग को ज़रूरत नहीं क्योंकि हम लोग कर रहे हैं डोर स्केप चैलेंज। वैसे गाइस ये मैंने आप लोग को बताया नहीं था अभी तक, क्या ही करूँ बता के, हार ही गए हैं। बट हाँ, हम लोग डोर स्केप चैलेंज करते हैं और मैं यहाँ पे इधर उधर फिर से घूम रहा हूँ कि Granny जी आ जाएँ।
A few moments later.
तो थोड़ी देर बाद इधर को जैसे मैं मूव करता हूँ देखता हूँ कि साइड ही में Granny खड़ी है और मैं इसको जो ही ये शॉट मारता हूँ मेरी फट गई थी कि अगर ये लगता नहीं तो मेरी तो गुद्दी तोड़ देती है Granny, ठीक है। तो इसके तुरंत बाद मैं भाग के जाता हूँ पैडलॉक की उठाने, क्योंकि पैडलॉक की से मैं सोचता हूँ कि सामने के गेट की ये पैडलॉक वाला खोल देते हैं। तो मैं नीचे वाले जो भी डाउन स्टेयर्स जाता हूँ फटाफट से। यहाँ पे मैं क्रॉसबो अपनी फेंक देता हूँ और ये जो हम लोगों ने पैडलॉक की यहाँ पे फेंकी थी शुरू में वहीं उठा के मैं फटाफट से यहाँ का पैडलॉक खोल देता हूँ। और इसके बाद मैं फटाफट से वो विंच हैंडल उठाने आ जाता हूँ और यहाँ पे ये दोनों भी चेक कर लेता हूँ ड्रॉर्स, और इनमें भी कुछ भी नहीं होता है। तो मैं फटाफट से विंच हैंडल यूज़ करने के लिए वेल के पास भागता हूँ
A few moments later.
और रोटेट करने के बाद इसको जो विंच हैंडल को हम लोग को मिल जाता है हैमर। तो मैं हैमर फटाफट से उठा के वो मेन डोर के प्लैंक तोड़ने के लिए निकलता हूँ और यहाँ पे थोड़े सस्ते नशे करता फिर से पकड़ा जाता हूँ। तो ये फिर से मैं भाग रहा हूँ जल्दी से जल्दी गेट के प्लैंक्स तोड़ने, क्योंकि मुझे ऐसा लगने लगता है कि अब तक Granny उड़ चुकी होगी। तो मैं क्रॉसबो उठाना सही समझता हूँ गेट के प्लैंक्स तोड़ने से पहले, और मैं यहाँ पे खड़ा हो जाता हूँ। तो काफ़ी देर से Granny नहीं आई होती तो मैं फटाफट से अपने रूम में जाना ही सही समझता हूँ और वहाँ पे जो वास रखा होता है मैं उसको गिरा देता हूँ और टेबल को भी गिरा ही देता हूँ, क्योंकि मैं सोचता हूँ कि रूम में मतलब वो आएगी तो चारों तरफ से तो आ नहीं सकती, एक ही तरफ से आएगी तो मैं उसको मार दूँगा। तो मैं वेट करता हूँ यहाँ पे Granny का आने का। तो थोड़ी देर ही वेट करने के बाद Granny आ जाती हैं और मैं उनके फिर से डांट मार देता हूँ। फटाफट से अपनी डांट उठाता हूँ। उठ जाओ भाई उठ जाओ अब। अरे ये रोल क्यों होती है, एक जगह पड़ी नहीं रह सकती है। उसके बाद मैं फटाफट से हैमर उठाता हूँ और ये प्लैंक्स तोड़ देता हूँ, क्योंकि फिर उसके बाद प्लैंक तोड़ने के बाद एक और हम लोग का लॉक हट जाता है गेट पर से। तो अब सिर्फ और सिर्फ मुझे cutting pliers की ज़रूरत होती है मेन गेट से निकलने के लिए, क्योंकि मास्टर की पहले ही मिल चुकी होती है। तो मैं भाग के जाता हूँ उस वाले रूम में जो Granny का न्यू बना था, वो मीट के वो जो मीट रखा होता है उसके साइड में। तो उस वाले रूम में मैं भाग के जाता हूँ, ये वाले प्लैंक्स तीनों तोड़ देता हूँ और इसके अंदर से मुझे कुछ खास नहीं मिलता है, वो स्पेशल की मिलती है। तो उसके बाद मैं फटाफट से अपना हैमर ड्रॉप कर देता हूँ आके यहाँ पे अपनी क्रॉसबो के पास, और क्रॉसबो उठा लेता हूँ, क्योंकि मुझे फिर से लगने लगता है कि Granny अब तक तो उठ ही चुकी होगी। और मैं ऊपर वाले रूम में आ जाता हूँ, तब तक Granny भी आ जाती है पीछे पीछे। तो मैं Granny को फिर से नॉकडाउन करता हूँ और फिर से अपनी डार्ट उठाता हूँ। तभी Granny मेरे मुंह पे गिर जाती है। ए Granny हटो, कितनी बूढ़ी हो गई, अब उम्र हो गई, अब बच्चे मत किडनैप किया करो हम जैसे छोटे छोटे, ना ऐसे ही मार पड़ेगी। तो मैं फटाफट से इस बार स्क्रू ड्राइवर गिराने का फ़ैसला लेता हूँ। मैं ये स्क्रू ड्राइवर गिरा देता हूँ। ये बियर ट्रैप की तो निकलो जल्दी निकलो, होल्ड टू रिमूव।
तो मैं यहाँ पे बेयर ट्रैप हटा के स्क्रू ड्राइवर उठा के भागता हूँ स्क्रू ड्राइवर यूज़ करने के लिए। फिर से घुटने मोड़ने पड़ेंगे भाई, चटक चटक होने लगते हैं घुटने। तो मैं यहाँ पे फिर से रेंगता हुआ निकलता हूँ स्क्रू ड्राइवर यूज़ करने। वो जो भी पैन साइड लगा होता है, जो भी लगा होता है मुझे नहीं पता, बस लगा होता है, ठीक है। ये देखो यूज़ कर लिया मैंने। और इसके अंदर से मुझे मिलती है कार की, तो मैं सोचता हूँ कार के अंदर तो कुछ ढंग का निकल आएगा, तो मैं भागता हूँ कार के लिए। तो मैं यहाँ गैरेज में आ जाता हूँ और मैं कार खोलता हूँ, उसके अंदर से मुझे बर्ड सीड मिलता है। तो मैं बर्ड सीड उठाता हूँ, ये सामने का कार का ये भी खोल देता हूँ और मैं उसमें भी चेक करता हूँ तो उसमें शॉटगन का पार्ट मिलता है। ये जो छोटी सी आगे लगी होती है वो, जो भी कुछ नहीं पता है, मैं गंवार हूँ, ठीक है। तो मैं ऊपर अब भागता हूँ फटाफट से बर्ड सीड खिलाने उस कौवे को, क्योंकि उसके पास सेफ़ की होती है। तो मेरे एक्सपेक्टेशंस इतने हाई होते हैं कि इसके अंदर से, सेफ के अंदर से कटिंग प्लायर मिल जाएगा कि मैं तुरंत ही क्रॉसबो, हाँ क्रॉसबो, मैं एक्सबो बोलने जाता, क्रॉसबो उठा के Granny को मारने के लिए यहाँ खड़ा होता हूँ कि जल्दी से वो आए, मैं उसको टपकाऊँ और भाग के जाऊँ बर्ड को खाना खिलाने। और इतने में दादी जी ऊपर से आ जाती हैं, तो मैं उनको फटाफट से यहाँ पे मार देता हूँ डार्ट। अरे मैं तो डर ही गया था कि भाई लगेगी भी नहीं। तो फिर से मैं बर्ड सीड उठाता हूँ, मैं भगता हूँ डायरेक्ट उस कौवे को खाना खिलाने, क्योंकि सेफ़ की तो चाहिए ही चाहिए। तो फाइनली गाइस मैं यहाँ पे पहुँच चुका हूँ। तो मैं यहाँ पे बर्ड सीड रखता हूँ, जैसे कौवा उधर को उड़ता है मैं तुरंत से सेफ़ की उठाता हूँ। मैं सेफ़ की कोई यूज़ करने के लिए भगता हूँ। तो अब देखो क्या ही टट्टी निकलता है सेफ़ में से। तो मैं यहाँ पे फिर से अपने घुटने चटका के नीचे रेंगता रेंगता, मतलब कपड़े इतने गंदे करवा देती है कि Granny अपने तो एक ही कपड़े को ऊपर नीचे करके पहनती होगी, हम लोग को भी यही करवाना चाह रही। तो मैं यहाँ पे सेफ खोलता हूँ कि उसमें से निकलता है इंजन पार्ट। लिटरली मैं इतना ज़्यादा गुस्से में था उस टाइम, मतलब इतनी देर से मैं कोशिश कर रहा था कि कटिंग प्लायर कहीं मिल जाए। तो इसके बाद मैं ऊपर वाले फ्लोर पे आ जाता हूँ, यहाँ पे ये भी शटर गिरा देता हूँ और ये इनकी डमी भी मैं गिरा देता हूँ गुस्से में, क्योंकि मैं Granny हंट पे था और Granny मुझे कहीं नहीं मिली। तो मैं ये भी इनकी डमी गिरा देता हूँ। तो फिर मैं यहाँ पे वेट करता हूँ कि अब Granny आ जाएगी, क्योंकि मैंने उसकी डमी भी गिरा दी है। बट Granny भी ढीठ होती, वो भी नहीं आती। तो अब गाइज़ आप लोग को ऐसा शायद आज तक किसी ने किया हो, तो मैं इतना ओपी तरीके से Granny को भी देखना, मैं शॉट मारूंगा, डार्ट मारूंगा I mean, तो मतलब बहुत ओपी लेवल का है ये। स्नाइपिंग, स्नाइप क्या बोल रहा हूँ मैं, स्नाइपिंग स्किल्स ऐसी चाहिए होती, बहुत रेयरली मिलती हैं लोगों को, ठीक है, जिसमें से मैं भी हूँ, नूब लड़का, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चेकिंग कर रहा होता हूँ कि कहीं से तो आ रही होगी, और फिर मैं सोचता हूँ कि इसको गिराते हैं तो शायद नीचे आ जाए Granny. तो मैं इसको जैसे गिराता हूँ वैसे तुरंत ही Granny आ जाती है, और मैं लिटरली यहाँ से उसको शॉट मारता हूँ, वो लग जाता है और लिख के आ जाता है Granny is gone for about two minutes and I was like what the hell I just did.
ब्रो मतलब ऐसे आज तक किसी ने नहीं मारा, मैंने इतनी वीडियोस देखी आज तक किसी ने नहीं मारा था। लिटरली मैं बहुत ज़्यादा स्वैग में आ जाता हूँ। मैं फटाफट से हैमर उठाता हूँ, ऊपर को निकलता हूँ और यहाँ पर ये जो प्लैंक्स लगे होते हैं उनको फटाफट से गिराता हूँ, जिससे मैं वहाँ उस साइड सोचता हूँ कटिंग प्लायर मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे फटाफट से इसे प्लेस करता हूँ और यहाँ जम्बूरा बन के इसे पार करता हूँ। और यहाँ पे रखा होता है क्रो, क्या बोलते हैं इसे, क्रो, पता नहीं मैं भूल गया, मैं पता नाम भूल गया। और फिर इसके बाद मैं यहाँ निंजा स्टार, अभी के लिए रैंडमली निंजा स्टार बोलते हैं उसे। तो यहाँ पे मैं फटाफट से आता हूँ और यहाँ पे मुझे कटिंग प्लायर मिल जाते हैं लिटरली, जिसके लिए मैं तड़प रहा होता हूँ। बट now here's the twist, मैं फटाफट से उधर जाता हूँ और उसको जो भी वो रेड रेड था, मैं उसका नाम लिटरली भूल गया हूँ, क्या इसको कहते हैं, कॉग व्हील। अरे हाँ शिट, कॉग व्हील उठाता हूँ मैं, यहाँ पे कटिंग प्लायर फेंकता हूँ, सोचता हूँ कि नीचे गिरेगा डायरेक्ट तो मेरा काम ईजी हो जाएगा, बट ये दुष्ट जा ही नहीं रहा होता। तो मैं थोड़ा सा सोचता हूँ कि Granny अब तो आ ही जाएगी, बट फिर सोचता हूँ नहीं आई, ये भी तो दो मिनट भी नहीं हुए। तो मैं फटाफट से भाग के जाता हूँ, सोचता हूँ कि बिल्कुल प्रो वाली टेक्निक लगाएंगे, यहाँ पे फेंकेंगे और जब वो आ जाएगी तो मैं यहाँ बीच से पुल पार कर लूँगा, बट ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है, ठीक है। तो देखते जाओ, ये मैंने नीचे फेंका और मैं फटाफट से अपना ये कॉग व्हील उठाता हूँ और ये मैं भागता हूँ वापस से कि अब Granny आ जाएगी, बट अभी तक वो नहीं आई होती। तो मैं यहीं पे खड़ा रहता हूँ उसके इंतज़ार में और कॉग व्हील यहाँ पे ड्रॉप करता रहता हूँ कि जब वो आ जाए फिर मैं भागूंगा पीछे से, बट गलती हो जाती है। तो मैं यहाँ पे अभी भी ड्रॉप कर रहा हूँ कि अब वो आ जाए। तो इसके बाद थोड़ी देर बाद Granny आ जाती है और मैं फटाफट से सोचता हूँ कि उधर वो गेट खोलने लगेगी और मैं इधर से भाग जाऊँगा, बट वो पीछे ही मुड़ जाती है और वो मुझे पकड़ लेती है यहाँ पे और वो मेरे मार देती है बल्ला, और फिर से मैं गिर जाता हूँ। और जब देखो क्या होता है, जब हम लोग एक बार मर जाते हैं तो सारे जितने भी हम लोग गेट खोले होते हैं वो सब बंद हो जाते हैं। तो उससे मैं काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ जाता हूँ, मतलब इतनी मैंने मेहनत की होती है वो सब बंद हो जाती है। तो फिर मुझे कुछ याद नहीं रहता कि मैंने क्या चीज़ कहाँ रखी होती है, और यही हो जाता है मेरे साथ, ठीक है। तो अब मैं बिल्कुल मतलब मैं जो भी चीज़ यहाँ छोड़ूंगा तो मैं भूल जाऊँगा कि मैंने वो कहाँ छोड़ी थी। तो फिर से मैं, मैं सारे गेट खोलता हूँ ये सोच के कि अब यहाँ पे मैंने क्या रखा था, मैं कुछ भी मुझे लिटरली नहीं याद होता है। तो मैं फिर नीचे को भगता हूँ, यहाँ सोचता हूँ कि यहाँ पे क्रॉसबो पड़ी होगी, बट लिटरली वो वहाँ पड़ी है नीचे बिल्कुल। तो फिर मेरे मूड में आता है कि let's make shotgun, क्योंकि शॉटगन का टाइम ज़्यादा होता है। और मैंने उस टाइम मेरे दिमाग में ये था कि शॉटगन पे दो गोलियाँ पड़ती हैं, बट फिर बाद में पता चलता है एक ही पड़ती है। तो मैं यहाँ पे ये गिरा देता हूँ शॉटगन और तुरंत ही Granny आ जाती है। लिटरली ये बिगेस्ट जंप स्केयर था मेरा अभी तक का। तुरंत ही Granny आ जाती। मैं सोचता हूँ कि अब यहाँ आएगी वो धीरे धीरे, तब तक मैं नीचे भाग जाऊँगा, बट वो तुरंत आ जाती है और डे थ्री चालू हो जाता है। तो मुझे इस बार पता होता है कि शॉटगन के सारे पीसेस कहाँ होते हैं, तो मैं फटाफट से शॉटगन को बना डालता हूँ।
तो फाइनली गाइस शॉटगन बन चुकी है और मैंने यहाँ पे एक एमओ ले ली और यहीं पे मुझे पता चलता है कि एक ही एमओ लिटरली यूज़ कर सकते हैं। फिर भी मैं कहता हूँ चलो कोई नहीं, कुछ तो ज़्यादा टाइम बढ़ेगा, तो तीस सेकंड ज़्यादा टाइम बढ़ जाता है। तो मैं यहाँ पे वेट करता हूँ कि Granny आ जाए और इसी बीच मैंने Granny को एक बार क्रॉस बो से मार भी दिया होता है कि जिससे कि मुझे थोड़ा टाइम मिल जाए कि मैं सारे पार्ट्स कलेक्ट कर लाऊँ। तो इसके बाद मैं वेट करता हूँ यहाँ पे Granny के आने का और काफ़ी देर बाद Granny आ जाती है तो मैं उसको फटाफट से शॉटगन से टपकाता हूँ, फिर से उसको कुचलता हुआ कति भगता हूँ ऊपर को कि अब मुझे जैसे तैसे जल्दी कटिंग प्लायर भी मिल चुके हैं और मुझे फटाफट से स्किप करना है, फटाफट मतलब घर छोड़ना है मुझे। और मुझे ये याद नहीं होता इस टाइम कि यहीं पे मतलब डोर के ऊपर भी वो तार काटनी होती है और मैं भाग के फटाफट नीचे जाता हूँ, ये वाली तार काटता हूँ। इसके बाद मैं क्लूलेस होता हूँ कि तार कहाँ की काटनी है और फिर मैं यहाँ पे घूमता रहता हूँ। ये देखो मुझे लगता है मास्टर की चाहिए सिर्फ, और ये रेड लाइट मुझे पता होता है कि जल रही, बट मुझे लगा ये मास्टर की से ग्रीन हो जाएगी, मतलब हद ही है मेरी, ठीक है। तो मैं उसके बाद फटाफट से मास्टर की लाता हूँ और लिख के आता है कि डोर अभी खुल नहीं सकता। तो मैं सोचता हूँ कि अब कटिंग प्लायर की कहाँ ज़रूरत है, कुछ तो मैं गलत कर रहा हूँ और मुझे पता नहीं होता कि मैं क्या गलत कर रहा हूँ। और फिर मैं इधर उधर घूमता हूँ कि कुछ मिल जाए मुझे। तो गाइस मेरे दिमाग में आता है कि वो रिमोट कंट्रोल से कुछ होगा, तो मैं यहीं पे सबसे बड़ी मिस्टेक करता हूँ। गाइस ध्यान से देखना, मैंने अपना कटिंग प्लायर यहाँ पे ड्रॉप कर दिया है, ठीक है। और मैं रिमोट कंट्रोल सोचता हूँ गेट पे यूज़ आएगा, बट ये तो साइड वाले गेट में यूज़ होता है जो नीचे लगा है यहाँ जीनों के पास। तो मैं यहाँ पे यूज़ करने लगता हूँ पागलों की तरह और I need to get closer लिखा होता है, तो मैं सोचता हूँ यहाँ पास में हो जाएगा, बट कुछ नहीं होता है। मतलब मैं हर गेम में नूब हूँ क्या? तो फिर मैं लिखा आ शिट, वहाँ पे लिख के आया था I need cutting plier, ये मैंने पढ़ा ही नहीं, मैं गंवार हूँ भाई। मैं पेपर स्प्रे उठाता हूँ, लिटरली लिखा I need cutting plier, मैंने ये पढ़ा तक नहीं। तो मेरी अब बिल्कुल माइंड काम करना बंद कर देता है कि मेरी कटिंग प्लायर भी कहाँ होती है ये मैं भूल चुका हूँ बिल्कुल। अब यहाँ पे मेरा दिमाग वैनिश हो चुका है कि मेरी कटिंग प्लायर कहाँ है और मैं सिर्फ ये सोच रहा हूँ कि अब क्या करना है। और मेरे दिमाग में ये चल रहा था कि अब तो भाई मरे ही मरे। तो मैं यहाँ पे फटाफट से Granny को मारने के लिए रुक जाता हूँ और जब तक Granny आ रही होती है तो उसी टाइम मुझसे शॉटगन ड्रॉप हो जाती है, जो कि होता है मेरे साथ स्कैम। और तुरंत Granny मुझे देख भी लेती है तो वो मुझे मार देती है फिर से। और डे फाइव चालू हो जाता है मेरा, तो मैं बिल्कुल ही अब हार मान चुका हूँ। सॉरी डे फोर चालू हो जाता है, मैं बिल्कुल ही हार मान चुका हूँ कि हाँ भाई अब हारना ही हारना है, क्योंकि मैं कुछ भी मुझे नहीं पता था कि अब क्या सामान कहाँ है। बस मेरे दिमाग में ये था कि मैंने क्रॉसबो नीचे डाली थी और वो तो आप लोग देख ही चुके हो कि मैंने क्रॉसबो कहाँ डाली थी। ऊपर से ये डे टू से ही लंगड़ा रहा होता है, तो उस पर भी मैं काफ़ी ज़्यादा गुस्से में होता हूँ कि लंगड़ा क्यों रहा है, एक ही बल्ला खा के लंगड़ाने लगा। तो अब देखो मैं सिर्फ इसी रूम में यही सोचता हूँ कि अब वो Granny को मैं, मैं टपकाऊंगा, फिर से सर्चिंग करूँगा, तो यही मैं करता भी हूँ।
तो यहाँ पे मैं Granny को टपका के बहुत देर से नीचे सर्चिंग कर ही रहा होता हूँ कि अब कहीं तो कटिंग प्लायर मिल जाए, और कहीं नहीं मिलता मुझे, क्योंकि मुझे उस टाइम पता ही नहीं होता। मैं पूरा घर ऑलमोस्ट छान मारता हूँ, सॉरी छान, क्या बोल रहा हूँ मैं, पागल हो गया हूँ, छान मारता हूँ और मुझे कुछ भी कहीं नहीं मिलता है। और मुझे उस जगह के बारे में बिल्कुल आइडिया नहीं होता कि मैं वहाँ पे कटिंग प्लायर डाल सकता हूँ। मेरा दिमाग यहीं पे होता है कि कोई ग्लिच हुआ है, मेरा कटिंग प्लायर गायब हो गया है, तो मैं बिल्कुल गायब हो चुका होता हूँ, मेरा माइंड गायब हो गया है, ठीक है। तो मैं इसी बीच Granny को एक बार मार देता हूँ, सोचता हूँ कि यहाँ कहीं नीचे मैंने डाल दिया है कटिंग प्लायर, और फ्रीज ट्रैप डालता हूँ। फ्रीज ट्रैप पे Granny का पैर नहीं पड़ता है और मैं फिर से मर जाता हूँ, ठीक है। तो अब लास्ट डे बचता है, डे फाइव, और मेरी उम्मीद बिल्कुल जा चुकी है, मैं मरने वाला हूँ, मैं जानता हूँ, बट फिर भी मैं यही सोचता हूँ कि भाई ग्लिच हुआ है।
और
उसके बाद मैं बिल्कुल सरेंडर कर देता हूँ Granny के सामने। यहाँ पे मैं Granny को बुलाता हूँ कि अब भैया वो आ जाए मुझे मार दे। लिटरली मैं खुद ही Granny से कह रहा हूँ कि मुझे वो मार दे, क्योंकि मैं भाई थक जाता हूँ, बहुत देर से मैं जुटा होता हूँ, मुझे कटिंग प्लायर कहीं नहीं मिल रहे होते हैं। तो मैं यहाँ पे बेल बजाता रहता हूँ कि दादी जी से आखिरी मुलाकात हो जाए, फिर तो मुझे फेंक ही देंगी। और साक्षात Granny प्रकट हो जाती हैं और मुझे मार देती हैं तुरंत ही। और फिर मैं वेट करता हूँ कि देखते हैं इस साल वो कैसे मुझे मारती है। जैसे पिछली साल तो उसने मुझे थप्पड़ ही मारा था, तो अरे वाह इस साल भी सेम ही तरीके से, बट पिछली साल ये शायद तोड़ा नहीं था मैंने ऊपर आके, क्योंकि मैं तो मस्ती में जुटा था। तो इस साल भी हम लोग को Granny मार देती है, तो शायद मैं नेक्स्ट टाइम कर लूँ डोर स्केप। तो हेलो, आज भी आपने मंजन नहीं किया ना, एक साल हो गया, राम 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 राम। चलो बाय। ओ रैपट पाट, फिर से मैं बेयर ट्रैप में गिरता हूँ, गेम ओवर। तो होप गाइस आप लोग को ये वीडियो पसंद आई, अगर पसंद आए तो लाइक कर देना, Granny दादी जी के लिए लाइक कर देना, और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए मैं जाता हूँ सोने, अब बहुत टाइम हो गया, ठीक है।